साथियों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel knowledge store में। आज की वीडियो में हम देखेंगे GENERAL KNOWLEDGE की जो फरवरी 2020 के CURRENT AFFAIRS के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने clean Krishna Godavari canals mission और प्लास्टिक विरोधी अभियान के तहत कृष्णा नदी से निकाली गई नहरों की सफाई हेतु मन कृष्णा अभियान लॉन्च किया? इसके ऑप्शन है पंजाब, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु या कर्नाटक। और इसका सही आंसर है आंध्र प्रदेश। इस अभियान की शुरुआत आंध्र प्रदेश के रामावारापड्डू पंचायत से की गई है। इस अभियान का उद्देश्य स्वच्छता को लेकर स्थानीय लोगों के बीच जागरूकता फैलाना और नहरों की सफाई करना है। अगला सवाल है, केंद्र सरकार ने हाल ही में प्रवासी भारतीय केंद्र का नाम बदलकर क्या रखा है? ऑप्शन है सुषमा स्वराज भवन, अटल भवन, अरुण जेटली भवन, भगत सिंह भवन। और इसका सही आंसर है सुषमा स्वराज भवन। केंद्र सरकार ने हाल में ही प्रवासी भारतीय केंद्र का नाम बदलकर पूर्व विदेश मंत्री सुषमा स्वराज के नाम पर सुषमा स्वराज भवन रख दिया है। अगला सवाल है, किस राज्य सरकार ने जल जीवन मिशन के लिए केंद्र सरकार द्वारा दी जाने वाली आर्थिक मदद के मानदंडों में बदलाव की मांग की है? ऑप्शन है पंजाब, गुजरात, बिहार, राजस्थान। और इसका सही आंसर है राजस्थान। जल जीवन मिशन के अंतर्गत साल 2024 तक प्रत्येक ग्रामीण परिवार को प्रति व्यक्ति प्रतिदिन 55 लीटर पानी की आपूर्ति की योजना है, ताकि राज्यों का पर वित्तीय बोझ कम हो सके। हाल ही में राजस्थान ने केंद्र सरकार द्वारा दी जाने वाली आर्थिक मदद में मानदंडों में बदलाव की मांग की है। अगला सवाल है, राष्ट्रीय उत्पादकता दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शन है 2 फरवरी, 10 फरवरी, 12 फरवरी या 14 फरवरी। और इसका सही आंसर है 12 फरवरी। इस दिवस का आयोजन देश भर में उत्पादकता संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए राष्ट्रीय उत्पादकता परिषद एनपीसी द्वारा किया जाता है। अगला सवाल है, हाल ही में केंद्र सरकार ने 3 सरकारी बीमा कंपनियों में कितनी राशि निवेश हेतु मंजूरी दी है? ऑप्शन है 1500 करोड़ रुपया, 2500 करोड़ रुपये, 1800 करोड़ रुपये या 5100 करोड़ रुपये। और इसका सही आंसर है 2500 करोड़ रुपये। इन कंपनियों में खराब वित्तीय स्थिति को देखते हुए यह फैसला लिया गया है।
अगला सवाल है, हरियाणा सरकार ने पढ़ने की आदतों को बढ़ावा देने हेतु हाल में ही किस अभियान की शुरुआत की है? ऑप्शन है हरियाणा पढ़ते रहो, जागो हरियाणा, बढ़ो हरियाणा या रीडिंग मिशन हरियाणा। और इसका सही आंसर है रीडिंग मिशन हरियाणा। अगला क्वेश्चन है, नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने किस शहर में नशीली दवाओं की तस्करी पर लो रोक लगाने हेतु बिम्स्टेक सम्मेलन का आयोजन किया? बिम्स्टेक सम्मेलन का आयोजन किया। ऑप्शन है पटना, लखनऊ, नई दिल्ली या हैदराबाद। और इसका सही आंसर है नई दिल्ली। गृह मंत्री अमित शाह ने नशीले पदार्थों की तस्करी से मुकाबला विषय पर बिम्स्टेक सम्मेलन में कहा कि भारत पूरी दुनिया में मादक पदार्थों की तस्करी को रोकने हेतु संकल्प है। बिम्स्टेक, जिसका पूरा नाम है बंगाल की खाड़ी बहुक्षेत्रीय तकनीकी और आर्थिक सहयोग उपक्रम। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ ने किस भारतीय हॉकी खिलाड़ी को 2019 का सर्वश्रेष्ठ हॉकी खिलाड़ी चुना है? ऑप्शन है मनप्रीत सिंह, सरदार सिंह, अशोक कुमार या संदीप सिंह। इसका सही आंसर है मनप्रीत सिंह। मनप्रीत सिंह। इस पुरस्कार के लिए बेल्जियम के विक्टर वेगनेज और ऑस्ट्रिया के एरन जॉलवस्की और एडी ओकेंडेन को भी नामित किया गया था। मनप्रीत सिंह यह सम्मान पाने वाले पहले भारतीय हैं। अगला सवाल है, केंद्रीय कार्मिक मंत्रालय ने हाल ही में किसे एयर इंडिया का चेयरमैन व मैनेजिंग डायरेक्टर सीएमडी नियुक्त किया है? ऑप्शन है राहुल सचदेवा, अनमोल सिंह, राजीव बंसल और संजीव साइनाल। और इसका सही आंसर है राजीव बंसल। राजीव बंसल को एयर इंडिया का चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर नियुक्त किया गया है। ये 1988 बैच के नागालैंड कैडर के आईएएस अधिकारी हैं। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से किस दिन प्रत्येक वर्ष रेडियो दिवस मनाया जाता है? ऑप्शन है 11 फरवरी, 12 फरवरी, 13 फरवरी या 14 फरवरी। और इसका सही आंसर है 13 फरवरी। प्रत्येक वर्ष 13 फरवरी को विश्व रेडियो दिवस मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, भारत में राष्ट्रीय महिला दिवस किस दिन मनाया जाता है? इसको ध्यान से देखिए, इसमें है भारत में राष्ट्रीय महिला दिवस किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शन है 10 फरवरी, 11 फरवरी, 12 फरवरी या 13 फरवरी। और इसका सही आंसर है 13 फरवरी। भारत में प्रत्येक वर्ष 13 फरवरी को सरोजनी नायडू के जन्मदिन के अवसर पर राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद ने 12 फरवरी 2020 को किस देश के लिए एक प्रस्ताव पारित करके दीर्घकालिक संघर्ष विराम की अपील की है? इसका ऑप्शन है अफगानिस्तान, लीबिया, सीरिया या कांगो। और इसका सही आंसर है लीबिया।
अगला क्वेश्चन है, नागरिकता संशोधन कानून सीएए के खिलाफ हाल ही में प्रस्ताव पास करते ही कौन सा राज्य, कौन सा राज्य ऐसा करने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश बन गया है? तो पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन है? आंसर है, क्वेश्चन है पुडुचेरी, चंडीगढ़, दमन और दीव या दिल्ली। इसका सही आंसर है पुडुचेरी। नागरिकता संशोधन कानून सीएए के खिलाफ हाल में ही प्रस्ताव पास करते ही पुडुचेरी ऐसा करने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश बन गया है। इससे पहले केरल, पंजाब, राजस्थान, पश्चिम बंगाल और मध्य प्रदेश सीएए के खिलाफ प्रस्ताव पास कर चुके हैं। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने हाल ही में घोषणा की है कि कावेरी डेल्टा क्षेत्र को संरक्षित विशेष कृषि क्षेत्र, संरक्षित विशेष कृषि क्षेत्र के रूप में घोषित किया जाएगा? ऑप्शन है पंजाब, तमिलनाडु, कर्नाटक या केरल। और इसका सही आंसर है तमिलनाडु। अगला क्वेश्चन है, गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स ने किस देश के चितेत्सु तानाबे को दुनिया का सबसे उम्रदराज जीवित व्यक्ति घोषित किया है? ऑप्शन है जापान, नेपाल, चीन या रूस। और इसका सही आंसर है जापान। जापान के चितेत्सु तानाबे दुनिया के सबसे उम्रदराज जीवित व्यक्ति बन गए हैं। उनकी उम्र 12 फरवरी 2020 को 112 साल 344 दिन है। अगला क्वेश्चन है, विश्व के सबसे बड़े स्टेडियम का निर्माण कहाँ किया गया है जिसका उद्घाटन डोनाल्ड ट्रंप ने 14 फरवरी 2020 को किया था? इसका ऑप्शन है न्यूयॉर्क, सिडनी, गुजरात या बार्सिलोना। और इसका सही आंसर है गुजरात। गुजरात में सबसे बड़े स्टेडियम का निर्माण किया गया है मोटेरा में, जिसका उद्घाटन डोनाल्ड ट्रंप ने 24 फरवरी 2020 को किया है। धन्यवाद साथियों।